अगर आपको बगडर निकालना है तो जादा ताम जाम नहीं करना है होता क्या है force into displacement एरिया से multiply एरिया से divide force by area pressure बन गया और यह volume बन गया तो आप प्लीज इसको धंग से याद रखेगा p into db होता है volume का चेंजमेंट अब इसमें सबसे बड़ा confusion कि भाई कहां तक का चेंजमेंट लेंगे तो यह जो db है न यह जो db है न db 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 जो change के रूप में रहेगा न वहां तक का area लेंगे जैसे volume और pressure तो volume जहां से पूरा area लीजेगा तो नीचे का क्या है rectangle जिसका area यह आ जाएगा उपर का trapezoidal जिसका area यह आ जाएगा और फिर total क्या कर देंगे दोनों को sum कर देंगे समझे कि नहीं समझे